सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी anganbadi sevika बहनों का poshan tracker ऐप की एक नई वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे कि जो नए अपडेट के बाद आप लोगों का ये गृह भ्रमण का जो लिस्ट खुल के आ रहा है, इसमें कैसे आप लोग गृह भ्रमण को सबमिट करेंगे और इसमें क्या-क्या ज़रूरी बातें जो है आपको ध्यान में रख के आप लोग गृह भ्रमण करेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि हमने यहाँ पे poshan tracker ऐप को ओपन किया है और यहाँ पे हम लोग गृह भ्रमण का जो ये ऑप्शन है इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार से आप लोगों का नए अपडेट के बाद गृह भ्रमण खुल के आ रहा है। तो देखिए यहाँ पे कुछ समझने वाली जो बात है वो क्या है, जैसे कि यहाँ पे आप लोग किसका home visit कर रहे हैं सबसे पहले इसको समझ लेना होगा। यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि कुछ इमेज दिए जा रहे हैं, जिस इमेज के ज़रिए आप लोग पहचान करेंगे कि हमको home visit किसका करना है। जैसे यहाँ पे ये जो बच्चे का इमेज दिखाया जा रहा है तो ये बच्चा छः माह से तीन साल वाले बच्चे का इमेज है और नीचे आएंगे तो आपको गर्भवती, धात्री और जीरो से छः माह के बच्चे का भी इमेज आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं जीरो से छः माह का बच्चे का यहाँ पे इमेज दिखाया जा रहा है। और यहाँ पे देख पाएंगे कि जो धात्री माता है उनका यहाँ पे इस प्रकार से इमेज खुल के आ रहा है और गर्भवती महिला का भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे समझना क्या है, ये जो यश कुमार का home visit है, यहाँ पे आप लोग स्टार्ट डेट और ड्यू टिल पे ध्यान देंगे कि हमको कितने दिनों के अंदर इस बच्चे का home visit कंप्लीट कर लेना है। जैसे कि स्टार्ट डेट में आप लोगों का दिखा रहा है ग्यारह सितंबर 2022 से ग्यारह अक्टूबर 2022, यानी कि पूरा एक महीना के लिए आपको इस बच्चे का home visit submit करने का ऑप्शन दिखा रहा है। एक महीने के अंदर आपको इस बच्चे का home visit कर लेना है। पहले क्या था, आप लोगों को एक ही दिन के लिए home visit दिया जाता था कि आप लोग एक दिन में अगर home visit कंप्लीट नहीं कर पाते हैं तो आपका जो home visit है वो यहाँ पे मिस होके चला जाता था, तो बाद में आप लोगों को प्रॉब्लम होती थी। लेकिन अब आप लोगों को यहाँ पे एक महीने का टाइम मिल जा रहा है, तो एक महीने के अंदर अंदर कभी भी आप लोग इसको सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। और सबमिट कैसे करना है, जैसे कि आप लोग इस नाम के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको कोई भी ऑप्शन खुल के नहीं आएगा। सबमिट करने के लिए आपको क्या करना है, ये जो विजिट वाला ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, इस विजिट वाले पे आप लोग क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद एक पॉपअप खुल के आएगा और यहाँ पे आपसे कंफर्मेशन पूछेगा, did you visit Yash Kumar, क्या आपने यश कुमार के यहाँ विजिट किया है और इसको सबमिट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे क्या सेलेक्ट करना है, हाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, यानी हाँ पे टच कर देना है। अगर आप लोग इसको सबमिट नहीं करना चाहते हैं तो नहीं वाले पे टच करेंगे तो ये बैक हो जाएगा। तो जैसे कि हमने इसके घर पे विजिट कर लिया है और poshan tracker ऐप में इसका रिकॉर्ड सबमिट करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे हाँ वाले पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आपका जो poshan tracker ऐप में home visit का ऑप्शन है वो यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। यहाँ पे लिख के आ रहा है हुर्रे, यानी कि आपका जो home visit है वो कंप्लीट हो चुका है, आपने अपना कार्य सफलतापूर्वक कर लिया है। और यहाँ पे जारी रखे का जो ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से बैक हो जाएंगे और फिर वहाँ पे आ जाएंगे जहाँ पे आपको फिर से किसी लाभार्थी का home visit करना है। ठीक है, इस प्रकार से आप लोग करेंगे तो आपका home visit आसानी से हो जाएगा। और देख सकते हैं जिनका हमने home visit कंप्लीट किया वो यहाँ से हट गया और यहाँ पे समाप्त वाले में वो जुड़ गया। जैसे कि समाप्त वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे जितने भी लाभार्थियों का आप home visit कर लेंगे करेंट मंथ में, उसका आप लोगों को यहाँ पे एक लिस्ट देखने को मिल जाएगा कि आपने इन सभी लाभार्थियों का home visit कंप्लीट कर लिया है। ठीक है, इस प्रकार से आपको home visit करना है। और यहाँ पे जो पास्ट मंथ वाला है यानी पिछला महीना का अगर आप लोग home visit करते हैं तो आपको आगे देखने को मिलेगा कि किनका किनका हमने home visit कर लिया है। लिस्ट आप लोग यहाँ से देख सकते हैं। अगर कोई भी यहाँ पे मिस हो जाता है किसी कारणवश तो आपको इसमें देखने को मिलेगा कि किनका आपने मिस कर दिया है। तो मिस नहीं करना है, आपको ड्यू डेट में एक महीने का टाइम मिल रहा है, एक महीने के अंदर आपको कंप्लीट कर लेना है। यहाँ पे जितने भी लाभार्थियों का home visit दिखा रहा है तो सभी में आपको देख पाएंगे, सभी में आप लोग देख पाएंगे कि एक महीने का यहाँ पे टारगेट दिया जा रहा है कि एक महीने में आपको इस लाभार्थी का जो home visit है वो कंप्लीट कर लेना है। तो पहले से बहुत ज़्यादा आसान हो गया है यहाँ पे home visit करना। ठीक है, इस प्रकार से आप लोग कर पाएंगे। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि जिस anganbadi sevika के poshan tracker ऐप में इस प्रकार से जो home visit का लिस्ट है वो खुल के नहीं आ रहा है तो उनको क्या करना है। तो देखिए, आपको कुछ करना नहीं है, आपके भी poshan tracker ऐप में इस प्रकार से लिस्ट खुल के आएगा। वो कब आएगा, जब आपका कोई भी लाभार्थी का जो home visit का डेट आएगा कि इनके घर पे home visit करना है, तो ऑटोमेटिक ही आपके poshan tracker ऐप में वो शो करने लगेगा। मेरे में भी एक दिन बाद शो किया, तो आपके भी poshan tracker ऐप में एक से दो दिनों के अंदर जितने भी लाभार्थियों का home visit का लिस्ट है वो आ जाएगा। बाकी आप लोगों को poshan tracker ऐप से रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।